जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी को Ideal Study Point में स्वागत करता हूं। मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूं, ये देखिए क्लास टेंथ के जो आपका सब्जेक्ट साइंस का जो आपका सेंटअप का जो एग्जाम हुआ है उसका मैं आज आपके लिए लेकर आ गया हूं ऑब्जेक्टिव। इस वीडियो में हम लोग टोटल जितना भी सेंटअप के एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है ऑब्जेक्टिव साइंस वाला, उन सभी का हम लोग अच्छी तरह से आंसर देखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको देखते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन क्या कहा गया है, इसको पहले हम देखते हैं कि कैसा क्वेश्चन आया है, इससे आपको पता भी चल जाएगा और बिल्कुल इसी तरह से आपके एग्जाम में भी इसी तरह से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए देखिए पहला क्वेश्चन क्या बोला है कि निम्न में किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है। तो आपको पता होना चाहिए कि उत्तल लेंस का फोकस दूरी धनात्मक होती है और अवतल लेंस का फोकस दूरी ऋणात्मक होती है, आपको पता होगा। तो उत्तल लेंस की बात करेंगे हम, धनात्मक बात कहा है तो उत्तल लेंस करना है, अगर ऋणात्मक कहता तो अवतल बताते, ठीक है। तो इसका आंसर पहला हो जाएगा उत्तल लेंस, ठीक है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन उत्तल दर्पण की फोकस दूरी जिसकी वाक्यता त्रिज्या बत्तीस सीएम है। देखिए अब उत्तल लेंस की बात कर दिया और फोकस दूरी इसका निकालना है और इसका वाक्यता त्रिज्या दिया हुआ है, तो आपको पता होगा कि एफ बराबर होता है आर बाई टू, ठीक है। और आर का मान कितना बोला है, बत्तीस बोला है, तो बत्तीस और बटा दो करेंगे तो कितना आ जाएगा भाई, सोलह आ जाएगा काटेंगे तो। तो यही बस इसका आंसर हो जाएगा। और उत्तल लेंस की बात बोला है तो प्लस में होगा, तो सोलह सेंटीमीटर प्लस सीएम प्लस में आ जाएगा इसका आंसर आपका क्या आ जाएगा, फोकस दूरी उत्तल लेंस का, ओके। ऐसे भी आप देखिए कि इसके वाक्यता त्रिज्या की फोकस दूरी क्या होती है, आधा आधा होती है, यानी कि बत्तीस का आधा क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, ठीक है। और उत्तल की बात किया है तो प्लस में लिखना है। अगला सवाल देखिए, प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम है, तो आपको पता होगा दो नियम है, प्रकाश के अपवर्तन के कहे चाहे परावर्तन के कहे, दोनों का दो ही नियम होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है तरंगदैर्ध्य को समांतर व्यक्त किया जाता है तो एंगस्ट्रॉम में व्यक्त किया जाता है, याद रखिएगा तरंगदैर्ध्य को, ओके। अगला क्वेश्चन देखिए, किस किसी लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन का एसआई मात्रक, तो आवर्धन का एसआई मात्रक कोई मात्रक नहीं होता, याद रखिएगा, आवर्धन का कोई मात्रक नहीं होता है। किसी गोलीय दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आवर्धन एम निम्नलिखित में किसके बराबर होता है, तो आवर्धन एम बराबर माइनस we बटा यू होता है, याद रखिएगा, ऑप्शन बी इसका आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है, यदि एक अवतल दर्पण के सामने रखी वस्तु एक वस्तु की दर्पण की दूरी बढ़ा दी जाए तो प्रतिबिंब की क्या दूरी हो जाएगी, तो वो भी प्रतिबिंब दूरी भी बढ़ जाएगा, ओके। अगला सवाल देखिए, अवतल दर्पण की फोकस दूरी और वाक्यता त्रिज्या का अनुपात क्या होता है, तो एक अनुपात दो होता है, यानी एक बटा दो होता है, याद रखिएगा।
अगला क्वेश्चन है, नेत्र लेंस की वाक्ता त्रिज्या कम हो जाने पर कौन सा दृष्टि दोष हो जाता है? तो निकट दृष्टि दोष हो जाता है, याद रखिएगा। अगला है, कांच के अवतल लेंस की वायु में शक्ति होती है तो ऋणात्मक होती है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, एमीटर निम्नलिखित में किसे मापा जाता है? एमीटर से धारा मापा जाता है, याद रखिएगा। और वोल्ट मीटर से पूछता तो विभवांतर बताइएगा। ओके, उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो उसको हम लोग जनी विद्युत मोटर बोलते हैं। विद्युत मोटर आप देखे हैं ना, उसमें लाइन दीजिएगा तो वो नाचने लगता है, यानी यानी आपको विद्युत को यांत्रिक में बदलने का काम कौन करेगा? तो विद्युत मोटर, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, श्रेणी क्रम। श्रेणी क्रम में जुड़े दो प्रतिरोधकों का प्रतिरोध R1 एवं R2 है तो तुल प्रतिरोध कितना हो जाएगा? तो तुल प्रतिरोध हो जाएगा ये R1 plus R2 हो जाएगा, दोनों को जोड़ दिया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत। तो अनवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत जैसे जीवाश्म ईंधन में कोयला, पेट्रोलियम ये सब हो जाएगा, तो ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। अगला है, किलोवाट घंटा किसका मात्रक होता है? तो शक्ति का मात्रक होता है किलोवाट घंटा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में वर्ण विक्षेपण प्रदर्शित करता है तो प्रिज्म करता है। अगला क्वेश्चन है, नरोरा परमाणु शक्ति केंद्र किस राज्य में है? तो उत्तर प्रदेश में है, ये आपको पता ही होगा। अगला क्वेश्चन है, पवन विद्युत जनित्र में कुंडली को घुमाने का काम मूलतः कौन करता है? तो गतिमान हवा करता है। अगला है, वन विक्षेपण असंभव है तो काथी में भाई? तो फाइबर में, हवा निर्वात जल इस सब में तो होता ही है। अगला क्वेश्चन है, सौ आपका सौ वाट दो सौ वोल्ट के अनुपातांक बल्ब को सौ वोल्ट की आपूर्ति जोड़ने से धारा का मान कितना हो जाएगा भाई? तो धारा का मान पूछा जा रहा है, तो आपको याद रखना है भाई, क्या याद रखना है आपको? तो P बटे V याद रखना है। तो P का मान कितना है? सौ है और V का मान कितना है? दो सौ है। काटोगे तो एक बटा दो आएगा और एक बटा दो को भाग दोगे तो जीरो दशमलव पाँच आएगा, जीरो दशमलव पाँच एम्पियर इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, एक वस्तु को नेत्र से दूरी बढ़ाने पर रेटिना पर बना प्रतिबिंब क्या होगा? छोटा हो जाएगा, वास्तविक और छोटा हो जाएगा। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज कौन किया था? तो फैराडे ने किया था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? तो जूल का सूत्र होता है कूलम गुने वोल्ट, है ना, जे बराबर आता है सी गुने क्या आता है? भी आता है, याद रखिएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, प्रतिरोध का ऐसा मात्रा क्या होता है? तो ओम होता है। और प्रतिरोधकता पूछता तो ओम मीटर बताइएगा। वोल्ट, वोल्ट बराबर होता है तो जूल प्रति कूलम, आप जानते हैं ना V बराबर क्या होता है? डब्लू बटा क्यू होता है, यानी डब्लू का यानी मात्रक क्या होगा? डब्लू कार्य का मात्रक क्या होता है? जूल, और यहाँ पे आवेश का मात्रक होता है कूलम, तो जूल प्रति कूलम किसका होगा? वोल्ट, जूल प्रति कूलम को ही वोल्ट कहा गया है, यानी ए इसका आंसर हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, बेंजीन का सूत्र क्या होता है? तो बेंजीन का सूत्र सी सिक्स एच सिक्स होता है बेंजीन का सूत्र, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखिए, स्टेनलेस स्टील लोहा एवं कार्बन के अलावे अन्य तत्वों में रहते हैं, तो निकेल और क्रोमियम में रहते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, सोडियम के परमाणु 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 की बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो सोडियम Na होता है, इसका परमाणु संख्या ग्यारह होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिएगा दो आठ एक हो जाएगा। तो बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉन कितना हो रहा है? एक हो रहा है, इसका आंसर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन में दो परमाणुओं के बीच आबंध कितने होते हैं? तो हाइड्रोजन को H2 लिखते हैं, और इसको अगर आबंध की बात किया जाए तो क्या होता है? आबंध की बात किया जाए तो इसमें एकल बंध बनता है, कौन सा भाई? तो एकल आबंध बनता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, ग्लूकोज के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? तो ग्लूकोज का सूत्र होता है सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, ठीक है, छः बारह छः, याद रखिएगा ग्लूकोज के सूत्र हो गया। इसमें ऑक्सीजन की परमाणु कितने होते हैं? तो भाई छः होते हैं ऑक्सीजन, ठीक है, तो ऑक्सीजन के कितने परमाणु है भाई? छः, ठीक है। अगला सवाल है, तांबा का परमाणु संख्या कितना होता है? कॉपर का परमाणु संख्या कितना होता है? तो उनतीस होता है, याद रखिएगा। तो इसका आंसर हो गया सी। इथेन के एक अणु में कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं? तो इथेन का सूत्र होता है सी सी टू, इथेन का सूत्र होता है आपका सी टू सिक्स हो जाएगा। तो सी टू सिक्स को अगर आप इसको इसको तोड़िएगा तो दो गो सी एच छः गो लिखना है, तो कैसे लिखिएगा इसका संरचना? तो देखिए ऐसे संरचना लिखिएगा, सी दो गो एच कै गो छः गो। तो देख लीजिए आप इसको देख लेंगे, इसका संरचना हम लिख के आपको दिखा दे रहे हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात, कितने आबंध हो रहे हैं? सात गो हो रहा है, तो इसका आंसर क्या होगा? सात होगा। ओके, अगला सवाल देखिए, अम्लराज के ताजा अम्लराज के ताजा विलयन में किस अनुपात का सांद्रण हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल होता है? तो तीन अनुपात एक में होता है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी में कितने उदग्र स्तंभ समूह होते हैं? तो अठारह को। अगर उदग्र स्तंभ की बात कहेगा तो अठारह को, छैंतीस बोलेगा तो सात को बताइएगा। अगला सवाल है, सोडियम बाइकार्बोनेट एवं और टार्टरिक अम्ल का मिश्रण कहलाता है तो ब्ले बेकिंग पाउडर कहलाता है। अगला है, हरासित भूमि तत्व पुनः परिपूर्ण निम्नलिखित में किससे होता है? तो वर्षा जल से परिपूर्ण हो जाता है, भूमिगत जल फिर से अगर कम होता है तो हो जाता है। अगला है, निम्नलिखित में संकेतों द्वारा व्यक्त तत्वों में कौन सा धातु है? तो ये वाला देखिए, ये धातु हो जाएगा, क्योंकि आप यहाँ पे चौबीस है, यहाँ पे बारह है। जब इसका हम अंतर लेंगे तो कितना का अंतर आएगा? बारह का। और बारह जो है आपका मैग्नीशियम का होता है, जो कि एक धातु को दर्शा रहा है, तो इसलिए इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला सवाल है, किस तत्व के न्यूट्रॉनों की संख्या शून्य होता है? तो हाइड्रोजन का होता है। अगला सवाल है, वैसे यौगिक जिसका अणुसूत्र समान परंतु संरचना सूत्र भिन्न भिन्न होता है क्या कहलाते हैं? समावयी कहलाते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित विलयनों में कौन सबसे अधिक अम्लीय होता है? तो सबसे अम्लीय जिसका सात से पीएच मान कम होता है ना, जितने कम होता है उतना ही ज्यादा अम्लीय होता है, तो यानी एक सबसे कम है, यही हो जाएगा। अगला है, अधिकतर धातुओं का ऑक्साइड होते हैं तो क्षारीय होते हैं। मेंडलीफ के आवर्त सारणी में समूहों की संख्या कितनी होती है? तो सात होती है। अगला है, ऑक्सीजन आधुनिक आवर्त सारणी के किस समूह में होते हैं? तो ऑक्सीजन जो होते हैं ये सोलह वर्ग में आते हैं जैसे, और सोलह वर्ग में कौन कौन से आते हैं? तो ओल्ड स्टाइल से चेपो, ओल्ड स्टाइल से चेपो, ठीक है। तो ये तो वर्ग सोलह के समूह में कौन से आते हैं? ऑक्सीजन आते हैं। अगला सवाल है, वे तत्व जिनके बाहरी सेल पूर्ण रूप से भरे होते हैं क्या कहलाते हैं? तो उत्कृष्ट गैस, नोबेल गैस है ना, अक्रिय गैस कहलाते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में कांसा किसकी मिश्र धातु है? तो कॉपर और टीन का, मतलब तांबा और टीन के योग को से क्या बनता है? मिश्र धातु बनता है, आपको पता ही होगा। आधुनिक आवर्त सारणी में इस क्षैतिज कतार को क्या कहते हैं? तो आवर्त कहते हैं, और ऊर्ध्वाधर को क्या कहते हैं? स्तंभ कहते हैं। नाइट्रोजन की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो नाइट्रोजन सात होता है, इसको जब निकालिएगा तो दो और कितना होता है? पाँच हो जाएगा। ये बाह्यतम कक्ष में कितना आ रहा है? पाँच आ रहा है, तो इसका आंसर सी होगा। अगला है, अम्ल का जलीय विलयन विद्युत संचालन करता है क्योंकि अम्ल जल में क्या होता है? आयनित हो जाता है। अगला है, जिंकाइट किस धातु का अयस्क होता है? तो भाई आपका जिंक का अयस्क जिंकाइट होता है। अगला है, अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन कैसा होता है? तो क्षारीय होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा तत्व ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन आसानी से, निम्नलिखित में कौन सा तत्व आसानी से इलेक्ट्रॉन त्याग नहीं कर सकता है? तो ये आपका फ्लोरीन हो जाएगा, नहीं तो और सब तो कर देता है, इसके पास चार्ज रहता है। कॉपर पर, कैल्शियम पर दो गो प्लस चार्ज रहता है, ये आराम से कर देगा। मैग्नीशियम पर एगो प्लस टू गो एगो चार्ज रहता है तो वो भी कर देगा। सोडियम पर भी एगो चार्ज रहता है तो वो भी आराम से कर लेता है, ठीक है ना। लेकिन यही इसका, इस पर तो माइनस चार्ज रहता है तो ये तो नहीं करेगा ना, तो इसका आंसर हो जाएगा यही फ्लोरीन हो जाएगा। अगला सवाल है, सोने में, सोने की कौन सी धातु मिलाकर मिश्र धातु तैयार किया जाता है? तो ये कॉपर, ठीक है, कॉपर हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अगला सवाल है, अम्ल के जलीय विलयन का स्वाद कैसा होता है? तो खट्टा होता है, तो आप तो पढ़े ही होंगे, तो खाटा मार दीजिएगा।
अब भस्म का कहता तो करवा। अगला है निम्नलिखित में कौन अम्लीय ऑक्साइड है? तो SO2 आपका हो गया अम्लीय ऑक्साइड है। निम्नलिखित में कौन एकल परमाणु के रूप में अणु है जी? तो आर्गन है। नहीं तो सल्फर में भी दो लगा रहता है, क्लोरीन में भी दो लगाता है, हाइड्रोजन में भी दो गो रहता है, ठीक है, लेकिन आर्गन में सिर्फ ए आर यानी एकल परमाणुक होता है आर्गन। अगला है पक्षी तथा चमगादड़ के पंख कैसा होते हैं? असमजात अंग होते हैं। अगला क्वेश्चन है जठर ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? तो आमाशय में पाई जाती है। अगला है अंडोत्सर्ग, अंडोत्सर्ग का कारण क्या है? एलएच होता है। अगला क्वेश्चन है सही खाद्य श्रृंखला, तो घास को बकरी खा जाएगा, बकरी को बाघ खा जाएगा, तो ये सही है। अगला है बीज विकसित होता है तो अंडाशय से होता है। अगला क्वेश्चन है किस पौधे में रंध्र अनुपस्थित रहते हैं? तो हाइड हाइड्रिला में रहते हैं। अगला सवाल देखिए क्लोरोफिल का वर्ण कैसा होता है? तो हरा रंग का होता है। अलग अगला क्वेश्चन है एक समान स्त्री में गुणसूत्र, तो स्त्री में एक्स एक्स होता है, अगर पुरुष में बोलता तो एक्स वाई बोलते, लेकिन स्त्री में बोला है तो एक्स एक्स कर लीजिए। अगला सवाल है आयोडीन घोल को स्टार्च में मिलाने पर इसका रंग कैसा हो जाता है? तो नीला काला हो जाता है। अगला का क्वेश्चन है दो तंत्रिकाओं के कोशिका के मध्य खाली स्थान को सिनेप्स कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र का उदाहरण तालाब है। अगला क्वेश्चन है पौधे का उत्सर्जी पदार्थ क्या है भाई? तो लैटेक्स है। अगला क्वेश्चन है अमीबा, अमीबा में पोषण की विधि कौन सी होती है? तो प्राणी संपोषी होती है। अगला क्वेश्चन है वायुमंडल में O2 यानी ऑक्सीजन कितना परसेंट है? तो इक्कीस परसेंट होता है। अगर अगर कार्बन डाइऑक्साइड पूछता तो जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट बताते। अगला क्वेश्चन है ये देखिए ये जो आपका है ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड जल मिलकर क्या बना रहा है? ग्लूकोज बना रहा है। तो ये आपका कौन सा है? प्रकाश संश्लेषण का अभिक्रिया का उदाहरण है। अगला है लसिका है, लसिका क्या होता है भाई? तो एक ऊतक द्रव होता है। अगला क्वेश्चन है परागकण पाया जाता है, तो परागकोश में परागकण पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन छोटी आंत का एक भाग है? तो ग्रहणी होता है। अगला है शुक्राणु कोशिका होती है तो द्विगुणित होती है। अगला क्वेश्चन है एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं? तो बत्तीस गो दांत होते हैं। अगला क्वेश्चन है पादप हार्मोन साइटोकाइनिन सहायक होता है, तो भाई पर प्ररोह को अग्र की लंबाई में वृद्धि में, पादप का प्रकाश को और मुड़ने के लिए, तने की वृद्धि के लिए, इनमें सभी हो जाएगा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन है वंशागत नियमों का प्रतिपादन किसने किया था? तो ग्रेगर जॉन मेंडल, जिन्होंने मटर के पौधे पर रिसर्च किया था, है ना, आनुवंशिकी के पिता भी कहलाते हैं। अगला है स्लाइड को सर्वप्रथम कंपाउंड माइक्रोस्कोप से देखा जाता है, तो भाई दस एक्स पर देखा जाता है। अगला क्वेश्चन है तेलचट्टा में कितने जोड़े श्वास रंध्र पाए जाते हैं? तो दस जोड़े पाए जाते हैं। अगला है सभी जीव जंतुओं के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत क्या है भाई? तो सूरज है। तो ये देखिए मैंने इसमें टोटल ऑब्जेक्टिव अस्सी दिया था, मैंने पूरा कर दिया। ये सब्जेक्टिव भी आपके लिए अगले वीडियो में लेकर आऊंगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप जाकर कमेंट में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है।